पिछली क्लास में हमने बात करी थी सममिति के बारे में, ठीक है। और मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर कोई कंपाउंड सिमेट्रिकल है, है ना, उसमें सममिति है, तो ऐसा कंपाउंड ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ऐसा कंपाउंड जो होगा वो अपनी मिरर इमेज पर सुपरइम्पोज हो जाएगा, और अगर सुपरइम्पोज हो जाता है तो वो कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव नहीं हो सकता, ठीक है। तो मैं एक कंडीशन लिख रहा हूँ, for a compound to be optically active it has to be asymmetrical। देखिए, एक कंपाउंड को ऑप्टिकली एक्टिव होने के लिए क्या होना चाहिए? उसको एसिमेट्रिकल होना चाहिए, असममित होना चाहिए। यानी कि उस कंपाउंड में there should be no symmetry element। एक ही बात है, कंपाउंड को एसिमेट्रिकल होना चाहिए, इसका मतलब है कि उस कंपाउंड में कोई भी symmetry element नहीं होना चाहिए। अब ये symmetry element कौन कौन से हैं, तो देखिएगा तीन तरह के हमारे पास symmetry element होते हैं। कौन कौन से? Number एक, plane of symmetry, plane of symmetry जिसको सममिति तल कहते हैं, सममिति तल। दूसरा centre of symmetry, centre of symmetry जिसको सममिति केंद्र कहते हैं। और तीसरा axis of symmetry, axis of symmetry यानी कि सममिति अक्ष, ठीक है। ये तीन symmetry element है और किसी कंपाउंड में इन तीनों में से कोई भी एलिमेंट नहीं होना चाहिए। अगर इन तीनों में से कोई भी एलिमेंट उस कंपाउंड में नहीं है तो ऐसा कंपाउंड एसिमेट्रिकल होगा, और अगर एसिमेट्रिकल होगा तो ऐसा कंपाउंड ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, ठीक है। आज हम बात करेंगे पहले एलिमेंट के बारे में जो है plane of symmetry यानी कि सममिति तल। सममिति तल, plane of symmetry. डेफिनेशन देखिए, An imaginary plane through which molecule can be divided into two identical halves which should also be mirror image, यानी कि एक ऐसा काल्पनिक प्लेन, एक ऐसा काल्पनिक तल जिससे उस अणु को दो आइडेंटिकल हेल्स यानी दो समान भागों में बांटा जा सके और ये दोनों भाग होंगे वो एक दूसरे की क्या होने चाहिए, मिरर इमेज भी होना चाहिए। एक बार फिर से सुनिए, एक ऐसा तल जिसे किसी अणु को दो बराबर भागों में, दो आइडेंटिकल हेल्स में बांटा जा सके, डिवाइड किया जा सके और जो दोनों भाग होंगे वो एक दूसरे की मिरर इमेज भी होने चाहिए, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब भी होने चाहिए। तो ऐसे प्लेन को हम क्या कहेंगे, Plane of symmetry यानी कि सममिति तल कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे देखिएगा, अगर मैं कैपिटल ए लिखूं, है ना, तो आप इसमें देख पा रहे हैं, सॉरी इससे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये pos कितने तरह के हो सकते हैं। देखिएगा जल्दी से, कोई बड़ी बात नहीं है। इसको मैं लिख देता हूँ सिग्मा we, sigma H और सिग्मा डी। तीन तरह के प्लेन हो सकते हैं। सिग्मा we, इसका मतलब है वर्टिकल प्लेन, यानी कि अगर किसी मॉलिक्यूल को वर्टिकली दो बराबर भागों में बांटा जा सके तो ऐसे प्लेन को हम कह देंगे सिग्मा we, है ना। सिग्मा एच का मतलब हो गया हॉरिजॉन्टल, जो क्षैतिज तल है, है ना, उससे अगर किसी अणु को दो बराबर भागों में बांटा जा सके तो ऐसा तल जो होगा वो सिग्मा एच कहलाएगा। और सिग्मा डी, डी का मतलब है डायगोनल, यानी विकर्ण तल से अगर किसी अणु को दो बराबर भागों में बांटा जा सके तो उस प्लेन को हम सिग्मा डी से इंडिकेट कर देंगे। तो ये हमारे पास तीन तरह के pos होते हैं, ठीक है। इस Plane of symmetry को हमने शॉर्ट में pos लिखा है। अब हम बात करते हैं इस लेटर ए के बारे में। आप देख पा रहे हैं, अगर इस लेटर ए को मैं बीच में से काट दूं वर्टिकली, कैसे वर्टिकली, ठीक है, तो आप देख पाएंगे कि ये जो शेप है वो बिल्कुल दो बराबर भागों में बंट जाता है, है ना, दो बराबर भागों में बंट जाता है। और ये जो दोनों शेप्स होगी बंटने के बाद में वो एक दूसरे की क्या होती है, मिरर इमेज होती है। तो इसमें ये जो वर्टिकल प्लेन है वो कैसा है, pos है, यानी कि Plane of symmetry है। अगर हम बी के बारे में बात करें तो बी में देखिएगा, अगर मैं इस क्षैतिज तल से, हॉरिजॉन्टल प्लेन से इस अणु को हाँ, या इस शेप को दो बराबर भागों में बांट सकता हूं, और ये जो दोनों इमेजेस होंगी वो एक दूसरे की क्या होगी, मिरर इमेज भी होगी। तो इस बी में जो ये क्षैतिज तल है, हॉरिजॉन्टल प्लेन है, ये pos है, plane of symmetry है। इसी तरह से सी को भी दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है, डी को भी बांटा जा सकता है, ई को भी बांटा जा सकता है। अब सवाल ये है क्या F को बांटा जा सकता है? तो F में कोई pos नहीं है, ना तो मैं इसको वर्टिकली और ना ही हॉरिजॉन्टली, हम इसको किसी भी तरीके से दो आइडेंटिकल हेल्स में इसको डिवाइड नहीं कर सकते। ठीक है, F के बाद और देखते हैं G, तो इसमें भी कोई pos नहीं होगा, आप इसको वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली किसी भी प्लेन से दो इक्वल हेल्स में डिवाइड नहीं कर सकते। G के बाद हम देखते हैं H, तो H को हम इसमें देखिएगा हॉरिजॉन्टल प्लेन भी है और इसमें वर्टिकल प्लेन भी है, दोनों ही प्लेन है जिससे इसको दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड किया जा सकता है। H के बाद में I, तो I में भी pos है। J की बात करते हैं, E F G H I J, J की बात करते हैं, ठीक है, तो J में कोई भी pos नहीं है। K की बात करते हैं, K में pos है। L की बात करते हैं, L में कोई pos नहीं है। M में pos है। N की बात करते हैं, देखिएगा इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, आपको लगेगा कि इसमें pos है पर इसमें pos नहीं है। ठीक है, कैसे नहीं है? इधर से मैं इसको नहीं काट सकता, दोनों मिरर इमेज नहीं बनेगी। अगर आपको लगता है कि ये जो डायगोनल वाला प्लेन है, ये वाला प्लेन, ये भी इसमें pos नहीं होगा, क्योंकि इस प्लेन से अगर आप इस शेप को काटेंगे, है ना, तो ये जो दोनों इमेजेस बनेगी ये एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है। एन के बाद O, O में pos होगा, आप कैसे भी काट सकते हैं इसको, तो इसमें pos है। P में नहीं होगा, Q में भी नहीं होगा, R में भी नहीं होगा, S में भी नहीं होगा। T की बात करते हैं तो T में भी, सॉरी, T में pos होगा, ये वर्टिकल प्लेन से कट जाएगा। T U में भी होगा, V में भी होगा, W में भी है, यहाँ से काट सकते हैं इसको। X में भी होगा, चाहे आप इस हॉरिजॉन्टल प्लेन से काट लें, चाहे आप इस वर्टिकल प्लेन से काट लें, इसमें भी होगा। Y की बात करते हैं तो Y में भी देखिएगा, ये जो वर्टिकल प्लेन है इससे आप इसको काट सकते हैं, दो आइडेंटिकल हेल्स में कट जाएगा और दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज भी होंगे। Z की बात करते हैं तो Z में भी कोई मिरर इमेज सॉरी pos जो है वो नहीं होगा। ठीक है, pos नहीं बनेगा। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि Z में कोई pos नहीं है, इसमें एक दूसरा एलिमेंट है, उसका नाम है रोटेशनल सिमेट्री। क्या चीज़? Rotational symmetry. इसके बारे में अपन बाद में बात करेंगे। तो ये हमने कुछ अल्फ़ाबेट के लेटर्स लिखे हैं और हमने देखा है कि क्या इनमें pos है या नहीं है, pos है या नहीं है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है कि N और Z इन दोनों में pos नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम कुछ और लेटर्स बनाकर देखते हैं। जैसे अगर मैं स्मॉल लेटर्स की बात करूं A, B या फिर C, D, तो इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। इसको आप दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड कर सकते हैं और जो एक दूसरे की मिरर इमेज भी होंगे, तो इसमें pos होगा, इसमें pos नहीं है, इसमें भी pos नहीं है, लेटर Q में भी नहीं है। तो इस तरह से हम पहचान कर सकते हैं कि किस शेप में pos होगा और किस में pos नहीं होगा, ठीक है। कुछ और एग्जांपल्स लेते हैं हम, देखिएगा। इसके बाद हम बात करते हैं कुछ और एग्जांपल्स। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा CH4। अब इस CH4 को हम देखते हैं तो देखिएगा, अगर मैं इसका 3 डायमेंशनल अरेंजमेंट और कौन सा वेज डैश फॉर्मूला लिखूं, वेज डैश फॉर्मूला, तब देखिएगा क्या होगा। इसके सेंटर में कार्बन है, ठीक है। दो वैलेंसियों पर क्या होगा, दो हाइड्रोजन आ जाएगी, एक वैलेंसी जिसको आप, अब देखिए ये जो हाइड्रोजन है, ये जो हाइड्रोजन है ये है कहाँ पर, above the plane, above the plane. और ये वाली जो हाइड्रोजन है वो कहाँ है, बिलो the plane है, बिलो the plane है। और ये जो दोनों हाइड्रोजन है वो है प्लेन पर ही, है ना, तल पर ही उपस्थित है। अब कुछ ऐसा अज्यूम कीजिए कि ये जो दोनों हाइड्रोजन है वो आपकी स्क्रीन पर है, आपकी डिवाइस की स्क्रीन पर है। ये वाली जो हाइड्रोजन है जिसको मैंने लिखा है अबव the plane, यानी कि वो तल से ऊपर की ओर है, और तल से ऊपर की ओर होने का मतलब टुवर्ड्स the observer, यानी वो इस स्क्रीन से निकलकर आपकी तरफ है, ठीक है, टुवर्ड्स the observer. और ये जो होगा बिलो the plane, बिलो the plane का मतलब ये जैसे इस बोर्ड से पीछे की ओर है, अंदर की ओर है, ठीक है, अवे फ्रॉम the observer, कुछ ऐसा होता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ये जो दोनों वैलेंसी हैं यहाँ पर, ये हॉरिजॉन्टल है। कैसी है? हॉरिजॉन्टल है। एक वैलेंसी बाहर की ओर निकली हुई है, एक वैलेंसी अंदर की ओर निकली हुई है, ठीक है। और ये जो दोनों वैलेंसीज है वो वर्टिकल है। अब हम क्या कर सकते हैं, मैं देखना चाहता हूं कि क्या मैं इस मॉलिक्यूल को दो बराबर भागों में बांट सकता हूं। तो देखिएगा इसमें एक प्लेन ऐसा है जिससे मैं इस मॉलिक्यूल को दो बराबर भागों में बांट सकता हूं। कैसे? अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल प्लेन लूं, है ना, एक बार फिर से समझने की कोशिश कीजिए कि ये जो हाइड्रोजन है ऊपर वाली वो आपकी तरफ है, बोर्ड से बाहर की तरफ, ये वाली हाइड्रोजन बोर्ड से अंदर की तरफ है, पीछे की तरफ, ठीक है। अगर हम एक ऐसा हॉरिजॉन्टल प्लेन लें तो ये हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या करेगा, जिसको हम ऐसा निकालें तो ये क्या करेगा, इस बाहर वाली हाइड्रोजन और अंदर वाली हाइड्रोजन दोनों हाइड्रोजन के टुकड़े करता हुआ, मतलब इन दोनों को काट देगा और इन दोनों हाइड्रोजन के बीच में से निकल जाएगा, इन दोनों हाइड्रोजन के बीच में से निकल जाएगा। तो ये वाली हाइड्रोजन ऊपर रह जाएगी, ये वाली हाइड्रोजन नीचे रह जाएगी, और ये जो दोनों हाइड्रोजन होगी ये बिल्कुल आधी आधी कट जाएगी, ठीक है। तो हम इस मॉलिक्यूल को एक हॉरिजॉन्टल प्लेन से दो बराबर भागों में बांट सकते हैं, इसलिए इसमें क्या है, pos present है। कुछ इसी तरीके से अगर हम इनके एग्जाम्पल देखें CH3Cl या CH2Cl2, तब भी देखिएगा क्या होगा। CH3Cl की बात करते हैं, वही एक हाइड्रोजन, और इधर भी मैंने बना दिया एक हाइड्रोजन, ये मैंने लिख दिया, ये मैंने लिख दिया Cl, है ना, और ये मैंने बना दिया एक हाइड्रोजन। एक बार फिर से थोड़ा सा आपको इसको इमेजिन करना पड़ेगा कि ये कैसे है। वापस वही बात कि ये जो दोनों हाइड्रोजन है ये तो स्क्रीन पर है, है ना, स्क्रीन पर है, यानी कि कागज के तल में है। अब इस क्लोरीन को देखिए, ये जो क्लोरीन है ये है अबव the plane, कहाँ पर है, अबव the plane, यानी कि टुवर्ड्स the observer है, जबकि ये वाली जो हाइड्रोजन है वो है बिलो the plane, यानी कि अवे फ्रॉम the observer है, इस बोर्ड के पीछे की ओर है। परंतु आपको ये ध्यान में रखना है कि ये दोनों एटम्स है यहाँ पर वो हॉरिजॉन्टल वैलेंसीज है, यानी एक क्लोरीन इस बोर्ड से बाहर की ओर निकला हुआ और ये वाला हाइड्रोजन इस बोर्ड से अंदर की तरफ है, ठीक है। अब वापस वही बात, ये दोनों वैलेंसीज वर्टिकल है, मतलब ये ऊपर की तरफ है और जैसे मैंने बोर्ड पे लिख रखा वैसे ही है। अब मैं क्या करूंगा, वापस वही हॉरिजॉन्टल प्लेन लूंगा और इस हॉरिजॉन्टल प्लेन से ये जो क्लोरीन बाहर की तरफ था और जो हाइड्रोजन अंदर की तरफ था, इन दोनों को काटता हुआ आधा आधा काट दूंगा। एटम ही तो है ये, एटम कैसे होते हैं, स्फीयर की तरह है, एक बॉल की तरह है ना। तो इन दोनों बॉल्स को ये आधा आधा काटता हुआ इनके अंदर से निकल जाएगा और यहाँ से निकलने के बाद तो ये वाला जो प्लेन है ठीक है, इन दोनों को काटता हुआ इनके बीच में से निकल जाएगा। जब बीच में से निकल जाएगा, एक हाइड्रोजन ऊपर रह जाएगा, एक हाइड्रोजन नीचे रह जाएगा, और ये जो दोनों एटम्स थे वो आधे आधे कट चुके हैं। तो ये वाला प्लेन इसमें भी क्या कहलाएगा, pos कहलाएगा। कुछ ऐसा ही इसमें भी हो सकता है। CH2Cl2 को देखते हैं, आप कैसे भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं। देखिएगा, ये मैंने बनाया Cl और ये भी मैंने बनाया Cl, ठीक है। वापस वही बात, मैं इसको हॉरिजॉन्टल प्लेन से काटूंगा, दोनों Cl के टुकड़े हो जाएंगे जो दोनों बॉल्स के रूप में हैं, बीच में से कट जाएगी, और ये जो प्लेन होगा हॉरिजॉन्टल प्लेन, वो इन दोनों हाइड्रोजन के बीच में से निकल जाएगा। तो प्लेन के जो जिस प्लेन से मैंने काटा है इसको, Plane of symmetry जिसको मैं बोल रहा हूँ, उसके ऊपर हाइड्रोजन रहेगा, नीचे हाइड्रोजन रहेगा, और ये जो दोनों Cl थे वो आधे आधे कट चुके हैं। तो ये इसमें भी क्या होगा, pos होगा। और अगर pos है तो इन तीनों में से कोई सा भी कंपाउंड जो होगा वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। प्रकाशिक smavayvata यानी कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ये तीनों ही कंपाउंड नहीं दिखाएंगे, तीनों ही कंपाउंड नहीं दिखाएंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे कंपाउंड कैसे थे, ऑप्टिकली इनएक्टिव थे, ऑप्टिकली इनएक्टिव थे। यहाँ मैंने आपको एक प्लेन को अज्यूम करना बताया है, जबकि इनमें कई सारे अलग अलग तरह के pos हो सकते हैं। एक मॉलिक्यूल में बहुत सारे pos हो सकते हैं। आपको pos काउंट नहीं करना है, आपको बस ये पता करना है कि pos है या नहीं है। तो मुझे पता चला कि इन सभी कंपाउंड में pos है, pos है तो ये सारे कैसे होंगे, ऑप्टिकली इनएक्टिव होंगे। कुछ और एग्जाम्पल्स लेते हैं हम। बात करेंगे डबल बॉन्ड की। किसकी? डबल बॉन्ड की। डबल बॉन्ड का मतलब हो गया एल्किन, और आपको पता है कि जो एल्कीन्स होती है वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करती है। कौन सी? Geometrical isomerism. तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म तो शो करती है, लेकिन क्या ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी शो करेगी, ये अभी पता करते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं हम, ठीक है। ये एग्जाम्पल बनाया हमने, आपने पहले के वीडियोस देखे होंगे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के, तो आप पता कर सकते हैं कि ये वाला कंपाउंड कैसा है, सिस है, क्योंकि दोनों Cl एक डायरेक्शन में है, इसमें दोनों Cl opposite direction में, इसलिए ये वाला कंपाउंड कैसा है, ट्रांस है। अब हमें देखना है कि इन कंपाउंड्स में pos है या नहीं है। अगर pos है तब तो ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होंगे, और अगर pos नहीं है तो ये ऑप्टिकली एक्टिव हो सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं, इस कंपाउंड को देखा मैंने, क्या इसको वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली कोई से भी प्लेन से मैं इसको दो बराबर भागों में बांट सकता हूं, और वो दोनों जो भाग होंगे, जो दोनों हेल्स होगी, वो एक दूसरे की मिरर इमेज भी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मिरर इमेज भी होनी चाहिए। तो देखते हैं, अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली काटूं, यहाँ से काटूं क्षैतिज तल से, तो ये दोनों भाग एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि नीचे तो रह जाएगा हाइड्रोजन, जबकि ऊपर क्या है? क्लोरीन है, तो ये मिरर इमेज नहीं है। लेकिन अगर मैं इसको वर्टिकली काटूं, इधर से काटूं, तब देखिएगा ये वाला भाग और ये वाला भाग क्या एक दूसरे की मिरर इमेज है? बिल्कुल मिरर इमेज है। इधर भी Cl है, इधर भी Cl है, इधर हाइड्रोजन है, इधर भी हाइड्रोजन है। तो ये मैंने जब इसको इस प्लेन से काटा तो ये दो आइडेंटिकल हेल्स में कट भी गया और दोनों भाग एक दूसरे की मिरर इमेज भी थे। यानी इसमें कौन सा plane, sigma V vertical plane जो है वो pos है। ठीक है, वर्टिकल प्लेन जो वो pos है। अगर इसमें pos है तो ये कभी भी ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। इस कंपाउंड में मैं देखता हूं कि क्या इसमें कोई pos है, तब देखिएगा अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली काटूं इधर से, क्या ये भाग एक दूसरे की मिरर इमेज है? मिरर इमेज कहां से होंगे? है ही नहीं है। ऊपर की तरफ क्या है? Cl, तो इधर भी तो Cl ही होना चाहिए था, मगर इधर क्या है? H है। ऊपर क्या है? H, और इधर क्या है? Cl। तो ये प्लेन कभी भी pos यानी कि Plane of symmetry नहीं हो सकता। ठीक, वर्टिकली चेक करते हैं, वर्टिकली इधर से काटता हूं, क्या अब ये एक दूसरे की मिरर इमेज है? इधर Cl है लेकिन इधर क्या है? H है, इधर H है लेकिन इधर क्या है? Cl है। तो अब भी इसमें कोई pos नहीं मिल रहा, ना तो वर्टिकली मिल पाया है ना ही हॉरिजॉन्टली मिल पाया है। यानी इन दोनों में से किसी भी प्लेन से हम इस मॉलिक्यूल को दो इक्वल हेल्स में, दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड नहीं कर सकते। ठीक है, तो क्या इसमें वास्तव में pos नहीं है? अगर pos नहीं है तो इस मॉलिक्यूल को ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, लेकिन ये पाया गया कि ये मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है। इसका मतलब इसमें अभी भी कोई ना कोई pos है। कैसा pos है, कहां से मिलेगा? देखिएगा, आपको पता है कि जब कार्बन ने डबल बॉन्ड बना रखा हो तो ऐसा मॉलिक्यूल कैसा होता है? प्लेनर होता है। कैसा होता है? समतलीय, यानी कि प्लेनर होता है। ठीक है, अब प्लेनर मॉलिक्यूल में क्या होगा, अगर इसमें आपको कोई भी pos नजर नहीं आ रहा है, वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली कोई सा भी pos नहीं मिल रहा है, तब भी इसमें एक प्लेन यानी कि एक pos इसेंशियली होगा, आवश्यक रूप से होगा, और वो प्लेन होगा प्लेन ऑफ स्लाइस। कौन सा होगा? Plane of slice. ये वाला प्लेन जो होगा वो तो इसमें पाया ही जाएगा। कैसे? ये मॉलिक्यूल एक प्लेनर मॉलिक्यूल है। प्लेनर मॉलिक्यूल का मतलब जैसे सपोज कीजिए आपके पास एक ब्रेड है, है ना, एक ब्रेड है, तो क्या करना है, इस ब्रेड को हम बीच में से दो भागों में बांट सकते हैं, बीच में से दो भागों में बांट सकते हैं। इस ब्रेड को बीच में से काट दीजिए, ऊपर कट जाएगा, नीचे कट जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही तो ये मॉलिक्यूल भी प्लेनर, आप सपोज कीजिए कि आपके पास कोई टाइल है, इस टाइल को आप बीच में से काट दीजिए, ठीक है, तो कुछ हिस्सा ऊपर रह जाएगा, कुछ हिस्सा नीचे रह जाएगा, और दोनों जो होंगे वो एक दूसरे की मिरर इमेज होंगे। तो ये भी एक वैसा ही मॉलिक्यूल है, प्लेनर मॉलिक्यूल है। और हर एक प्लेनर मॉलिक्यूल में, हर प्लेनर मॉलिक्यूल में एक प्लेन ऑफ स्लाइस जरूर होगा, भले ही वर्टिकल pos हो नहीं हो, हॉरिजॉन्टल pos हो नहीं हो, लेकिन उसमें प्लेन ऑफ स्लाइस जरूर होगा, ठीक है। इसीलिए ये जो एल्कीने होती है ये भी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करती। इसके बाद हम और एग्जांपल्स लेते हैं। हमने एग्जांपल लिया बेंजीन का। किसका? बेंजीन का। बेंजीन का एग्जाम्पल लिया। देखिएगा क्या इसमें pos है? तो इसमें तो बहुत सारे pos हैं, आप कहीं से भी इसको दो बराबर भागों में बांट सकते हैं, हॉरिजॉन्टली, वर्टिकली, इधर से काट दिया, इधर से काट दिया, और इसके साथ साथ यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो इसमें 6 pos तो आपको अभी नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही साथ बेंजीन तो खुद एक प्लेनर मॉलिक्यूल होता है। कैसा होता है? Planar molecule. और अभी अभी मैंने बताया कि हर एक प्लेनर मॉलिक्यूल में एक प्लेन ऑफ स्लाइस जरूर होगा। क्या होगा? Plane of slice. तो 6 pos तो यही थे, एक plane of slice planar molecule है, इसको बिल्कुल एग्जैक्टली दो बराबर भागों में बांट दीजिए, ठीक है। तो जो भी एटम होगा उसके दो टुकड़े हो जाएंगे। हर एक एटम क्या है, एक स्फीयर की तरह है, एक बॉल की तरह है, आधा ऊपर कट जाएगा, आधा नीचे कट जाएगा। तो प्लेन ऑफ स्लाइस जरूर होगा। तो बेंजीन में टोटल कितने? 7 pos होते हैं। कितने? 7। इसके अलावा हम और एग्जांपल्स देखते हैं।
जी। देखते हैं क्या इस मॉलिक्यूल में pos है, कट गया दो बराबर भागों में, दोनों भाग एक दूसरे की मिरर इमेज भी है, pos है, pos है, यानी कि ऑप्टिकली कैसा होगा, इनएक्टिव। OI का मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव, ठीक है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। इसमें भी देखते हैं, इधर से भी कट सकता है, इधर से भी कट सकता है और डायगोनली भी कट सकता है। तो बहुत सारे इसमें pos है, है ना, pos है, ये भी कैसा होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। इसमें देखते हैं, अब ये बताइए आप लोग कि ये कैसा होगा, क्या इसमें pos है? तो अब यहाँ पर आप लोगों को थोड़ी कंफ्यूजन हो रही होगी कि ऊपर मैंने CH3 group लगा दिया, लेकिन कोई भी ग्रुप हो, कोई भी एटम हो, अब इसमें भी क्या होगा कि ये जो कार्बन है इससे दो हाइड्रोजन जो होगी वही एक प्लेन से बाहर की तरफ, एक प्लेन से अंदर की तरफ, और एक हाइड्रोजन होगी जो प्लेन में होगी। तो हम जो इसमें से pos निकालेंगे वो क्या करेगा, इन दोनों हाइड्रोजन जो एक बाहर की ओर और एक अंदर की ओर है, इन दोनों के बीच में से निकलेगा, तो इसमें भी pos होगा, pos होगा, यानी कि ये भी कैसा होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। अब थोड़ा सा आप लोग गौर कीजिए, कि क्या इनमें कोई pos है या नहीं है। तो देखिएगा, एक बार इस मॉलिक्यूल को समझने की कोशिश कीजिए। मैंने बनाया है साइक्लोब्यूटेन। क्या बनाया है? साइक्लोब्यूटेन। और पहली और दूसरी पोजीशन पर है दो क्लोरीन समूह, यानी कि 1 2 1 2 डाइक्लोरोसाइक्लोब्यूटेन है ये, 1 2 डाइक्लोरोसाइक्लोब्यूटेन। और इसमें ये जो दोनों क्लोरीन आप देख पा रहे हैं ये एक ही दिशा में है, एक ही डायरेक्शन में है। इसका मतलब ये कौन सा कंपाउंड है? सिस कंपाउंड है। क्यों? क्योंकि ये जो दोनों क्लोरीन है वो टुवर्ड्स the observer है, यानी कि प्लेन ऑफ पेपर से बाहर की ओर निकले हुए हैं, ऊपर की ओर है, ठीक है। अब क्या होगा, क्या मैं इसको दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड कर सकता हूं? तो इसको बिल्कुल दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड किया जा सकता है। और कौन से प्लेन से? हॉरिजॉन्टली काटूंगा तब तो देखिएगा ऊपर की तरफ तो दो क्लोरीन है, लेकिन इस यहाँ पर कोई क्लोरीन नहीं है, इसलिए ये वाला तो Plane of symmetry हो ही नहीं सकता, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको वर्टिकली इधर से काट दूं तो ये वाला इसमें pos है। कैसे, एक बार देखिएगा, मैंने इसको वर्टिकली काटा, ये दो बराबर भागों में बंट गया, ठीक है। अब इधर वाली तरफ क्या है, ये जो क्लोरीन है वो ऊपर की तरफ है, कहाँ है? ऊपर की तरफ है, यानी टुवर्ड्स the observer है, आपकी तरफ है, ये स्क्रीन से बाहर की ओर निकला हुआ है, ठीक है। और ये वाला का क्लोरीन जो है वो भी स्क्रीन से बाहर की ओर निकला हुआ है, आपकी तरफ है, टुवर्ड्स the observer है। तो दोनों Cl एक ही डायरेक्शन में है, यानी दोनों एक दूसरे की एग्जैक्टली क्या है, मिरर इमेज है। तो इसमें भी pos होगा, ठीक है, pos होगा। अब इसमें देखते हैं क्या इसमें pos है। पहली बात ये कैसा है, ये ट्रांस है। क्यों? क्योंकि इसमें जो दोनों Cl है उनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। ये वाला Cl कहाँ है, टुवर्ड्स the observer, plane से बाहर की तरफ है। ये वाला Cl कहाँ है, ये अवे फ्रॉम the observer है, यानी कि प्लेन से अंदर की तरफ है, ठीक है। अब मैं इसको दो बराबर भागों में बांटना चाहता हूं, तो पहली बात हॉरिजॉन्टली तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर मैं इधर से काटूंगा तो इन दोनों पोजीशन पर भी Cl होना चाहिए था, है ही नहीं, तो हॉरिजॉन्टल प्लेन तो हो नहीं सकता। मैं वर्टिकली चेक करना चाहता हूं, और जब मैं वर्टिकली चेक करता हूं तब देखिएगा, ये मैंने इसको वर्टिकली काटा, ठीक है। यहां से अभी आपको लग रहा है कि दो बराबर भागों में बंट गया, लेकिन ये दोनों भाग एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है। क्यों? ये वाला क्लोरीन इस बोर्ड से बाहर की तरफ निकला हुआ है, बोर्ड से बाहर की तरफ निकला हुआ है, जबकि ये वाला क्लोरीन किधर है, ये बोर्ड से अंदर की तरफ है, बोर्ड से अंदर की तरफ है। आप देख पा रहे हैं। आप इस मॉलिक्यूल को कुछ ऐसा अज्यूम कीजिए कि ये कुछ ऐसा है, ठीक है, 1 2। अब ये वाला क्लोरीन किधर है, ऊपर की तरफ है, जबकि ये वाला क्लोरीन किधर है, नीचे की तरफ है, ठीक है। तो ये दोनों भाग कभी भी एक दूसरे की मिरर इमेज हो ही नहीं सकते। एक क्लोरीन ऊपर की तरफ है, दूसरा वाला क्लोरीन नीचे की तरफ है। तो यहाँ पर इसमें pos जो है वो नहीं है, pos नहीं है, ठीक है। और आगे हम बात करते हैं, इस एग्जाम्पल को देखते हैं, क्या इसको हम दो आइडेंटिकल हेल्स में डिवाइड कर सकते हैं। अब एक बार सिंपली समझने की कोशिश कीजिएगा, आप देख पा रहे हैं वही साइक्लोब्यूटेन का एग्जाम्पल है और यहाँ पर एक क्लोरीन है, यहाँ पर भी एक क्लोरीन है, और ये दोनों ही किधर है, बोर्ड से बाहर की तरफ निकले हुए हैं, यानी टुवर्ड्स the observer आपकी तरफ है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, एक ये मान लीजिए कुछ ऐसा है, ये मेरा हाथ है, इस पर दो क्लोरीन रखे हुए हैं और ये दोनों ऊपर की ओर निकले हुए हैं, ठीक है। तो मैं एक ऐसा प्लेन लूंगा जो ऊपर से इन दोनों क्लोरीन को काटता हुआ निकले, यानी कि मैं एक प्लेन ऐसे गुजारूंगा, ठीक है, जो डायगोनली, ठीक है, यहां से गुजरेगा, यहां से डायगोनली, और इन दोनों Cl को काट देगा, ठीक है। तो ये Cl यहां से भी कट जाएगा, ये Cl यहां से कट जाएगा, इसका मतलब इसमें क्या होगा, pos होगा, ठीक है। अब इसको चेक करते हैं, इसमें क्या है, ये वाला Cl बाहर की ओर निकला हुआ है, ये वाला Cl अंदर की ओर है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होगा, वापस वही वाला प्लेन लेना आपको, ऊपर से पहले इस क्लोरीन को काट देगा, फिर नीचे की ओर आएगा, डायगोनली काटता हुआ ऐसे, ठीक है, डायगोनली काटता हुआ, और इस क्लोरीन को जो कि अंदर की ओर था इसके भी दो टुकड़े कर देगा। यहाँ पर ये क्लोरीन जो दोनों एटम है स्फीयर के रूप में बॉल की तरह होते हैं, ठीक है, तो इन दोनों बॉल्स के टुकड़े कर देगा, दो टुकड़े कर देगा, दोनों को आइडेंटिकल हेल्थ में, यानी कि दोनों को बराबर आधा आधा काट देगा, तो इसमें भी pos हो जाएगा। इसमें हम चेक करते हैं कि क्या इसमें pos है, तो देखिएगा एक बार, इसको हम कुछ ऐसा बनाते हैं, ऐसे अज्यूम कीजिए कि ये आपकी स्क्रीन है, पहली वाली पोजीशन पर ये Cl जो ऊपर की ओर निकला हुआ है और यहाँ ये नीचे की ओर है, तो हम एक प्लेन लाएंगे जो पहले इस ऊपर वाले Cl को काटेगा, फिर नीचे जब आएगा तो इस नीचे वाले Cl को भी ये काट देगा, तो इसमें भी क्या होगा, pos होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिए हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि यह एग्जाम्पल्स आपको समझ में आए होंगे। अब जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप आगे आने वाले वीडियोस देख सकें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.